स्वागत है व्यूअर्स आप सबका मेरे चैनल में एक बार फिर से। काफ़ी लंबे अंतराल के बाद आप सब लोगों से संवाद करने का मौका मिल रहा है। कुछ जीवन की परिस्थितियाँ ऐसी थी जब मैं आपसे वार्तालाप ही नहीं कर पाया। थोड़ा ठीक हुआ तो सोचा आज आप सबसे वार्तालाप किया जाए। इन संकट में परिस्थितियों में भी एक चीज़ जो मैंने नहीं छोड़ा वो था व्यूअर्स ध्यान, जो आज पिछले लंबे अंतराल से ध्यान साधना में लगा रहा और विषम परिस्थितियों में भी ध्यान करता रहा। ध्यान की शक्ति का लाभ आप सबको लेना चाहिए। साधना का पहला सोपान ध्यान से भी शुरू होता है। अगर आप माला जप करके ध्यान कर लेते हैं और ध्यान को केंद्रित कर लेते हैं तो आज नहीं तो कल शर्तिया तौर पर आपका आध्यात्मिक उत्थान होने जा रहा है। निरंतर माला जाप करना और रोज मेडिटेशन ध्यान का अभ्यास करना और कोशिश करना, आध्यात्मिक जगत, आध्यात्मिक शक्तियों से जुड़ने की प्रयत्न करना, आपको निश्चित रूप से एक समय ऐसा भी आएगा, वो अदृश्य दुनिया, वो अदृश्य शक्ति, वो कुंडलिनी शक्ति, वो तमाम शक्तियों से आपका दर्शन, आपकी वार्तालाप अवश्य होगा और जिसको आप ही जान पाएंगे कि आपके शरीर में क्या रूपांतरण हुआ है, आपने क्या सामर्थ्य प्राप्त किया है। साधना के द्वारा, ध्यान के द्वारा बहुत बड़ा सामर्थ्य प्राप्त किया जा सकता है। आपने ऐसे बहुत से लोगों को देखा होगा, एक साधारण से घर में जन्म लेकर साधना के बल पर देश के सर्वोत्तम जगह पहुंचे। उनके पीछे बहुत बड़ी साधना की शक्ति काम करती है, जो बहुत कम लोगों को समझ में आती है। जितना ज़्यादा जप और ध्यान साइलेंटली एकांतवास करेंगे, उतना आपके जीवन में खुशियाँ, निरोग काया और सफलता का अपार द्वार आपके लिए खुल जाएगा। मैं मानता हूँ कि ध्यान, साधना, ये सब प्रभु कृपा, ईश्वर मालिक के आशीर्वाद के बिना प्राप्त नहीं होता। मैं भी बोल रहा हूँ, जरूर आज वसंत पंचमी के दिन ऊपर वाले ने मेरी टफ परिस्थितियों के बावजूद भी मुझे इस लायक बनाया कि मैं बोलूँ वापस। तो मैं आप सबसे निवेदन करूँगा, ध्यान करिए, ध्यान में अपार शक्तियाँ मौजूद है, उसको टैप करने की कोशिश करिए, माला जप करिए सुबह उठकर चार बजे और ध्यान करने की कोशिश करिए, मेडिटेशन रोज करिए। अगर आत्म साक्षात्कार को प्राप्त करना चाहते हैं, अगर अपने शरीर का रूपांतरण करना चाहते हैं, अगर आध्यात्मिक शक्ति से इसी जन्म में संवाद करना चाहते हैं, अपने जीवन की नैया को बदलना चाहते हैं, तो मैं कहूँगा इससे बड़ा गोल्डन टाइम और नहीं हो सकता। कैसा भी समय रहे, जैसा कि आज दुनिया भर में कितना विषम परिस्थिति चल रहा है, कितना ज़्यादा तनाव है, इन तनाव भरी परिस्थितियों में भी एक चीज़ जो आपको निकाल के बाहर लाएगी वो माला जप और ध्यान। इससे आपको आत्मशक्ति मिलता है। आत्मशक्ति, आत्मबल, आत्म रूपांतरण का सबसे बड़ा हथियार, सबसे बड़ा आशीर्वाद आपको प्रेयर से मिलता है। जिसके जीवन में ध्यान की शुरुआत हो गई है और लंबे ध्यानी कर लेता है, वो काफ़ी आगे पहुँच गया। बहुत सी शक्तियाँ वर्तमान हैं जो मैं यहाँ तो नहीं बता पाऊँगा, जो आपको स्वयं एहसास करना पड़ेगा कि ऐसा क्या है ध्यान के अंदर। ध्यान के द्वारा बड़े-बड़े महात्माओं ने पूरी दुनिया में अपना फुटप्रिंट छोड़ के गए। उनके पास क्या शक्ति थी? ध्यान की शक्ति थी। वे बोलते थे, लाखों करोड़ों लोग सुनते थे। आज भी आज कोई पब्लिक फिगर आप देखते हैं, वो बोलता है और बहुत से लोग सुनते हैं, तो कहीं ना कहीं छुपी हुई शक्ति काम कर रही है। वो शक्ति है कॉस्मिक एनर्जी, ईश्वरीय शक्ति, आध्यात्मिक शक्ति, जो उन्होंने टैप कर लिया है। चाहे उसे आप, आ, ओम के माध्यम से टैप करो या किसी भी प्रभु के नाम, यानी कि नाम स्मरण में बहुत बड़ी शक्ति है। ईश्वर मालिक के नाम में बहुत बड़ी शक्ति है। और निरंतर जप करिए एक ही टाइम में, मेरा दावा है कि आप एक दिन कमल फूल की तरह खिलेंगे और आपके जीवन में दुख के बावजूद भी आप उभर के आएँगे। नौ महीना मैं काफ़ी संकट में परिस्थिति में रहा, लेकिन ध्यान नहीं छोड़ा, सत्संग नहीं छोड़ा। हर परिस्थिति में आपको सम बनाए रखना है और जिस दिन उसकी इच्छा होगी, जो वही उसकी ईश्वरीय इच्छा होगी, वही अल्टीमेटली प्रिवेल होता है। ध्यान की शक्ति से शारीरिक फिटनेस बढ़ जाएगी, मन में शांति होगी और इस कोरोना के समय आप अपने आप को बहुत इंटरनली इम्यूनिटी को मजबूत करता है ध्यान। माला जप करके ध्यान करेंगे तो आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होगा, आपके आत्मा की रक्षा होगी, आपके शरीर की भी रक्षा होगी और इस संकट परिस्थिति में भी आप निकलेंगे। धन्यवाद। ओम शांति।